भी सामान्य शिक्षक साथियों को नमस्कार। सामान्य साथियों, निपुण भारत मिशन प्रशिक्षण के अंतर्गत आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे साप्ताहिक आकलन भाषा में करते समय जो वर्कबुक में आकलन प्रपत्र मैंने सीख लिया दिया गया है। इस मैंने सीख लिया प्रपत्र पर हम शिक्षक साथियों को अंक किस जगह देने हैं, साथ ही यहाँ पर लिखा हुआ सुनकर लिखें, क्या इसके भी अंक दिए जाने हैं। साथ ही यहाँ पर इस अभ्यास कार्य के स्थान पर यहाँ पर कौन से बच्चों के द्वारा अभ्यास कार्य किया जाएगा। जैसे कि आप पता है कि दो ग्रुप बनेंगे, प्रथम समूह और द्वितीय समूह। तो यहाँ पर अभ्यास कार्य में प्रथम समूह कार्य करेगा अथवा द्वितीय समूह के बच्चे यहाँ पर कार्य करेंगे, और कार्य करेंगे तो कौन सा कार्य यहाँ पर किया जाएगा। इसके साथ ही जो अंक शिक्षक साथी के द्वारा यहाँ पर दिए जाएंगे उन अंकों को जो ट्रैकर है, साप्ताहिक आकलन ट्रैकर, उस साप्ताहिक आकलन ट्रैकर में यहाँ पर किस प्रकार से दर्ज किया जाएगा और दर्ज करने के पश्चात उन पर सर्किल किया जाएगा अथवा नहीं किया जाएगा, या यहाँ मौखिक भाषा विकास के आकलन में डैश लगाना है अथवा सही का चिन्ह लगाना है। तो इन सभी प्रश्नों के उत्तर को हम जानने का प्रयास करेंगे साथियों। चलिए प्रयास करते हैं। सबसे पहले साथियों, आप सभी को यह जानकारी है कि भाषा का जब भी साप्ताहिक आकलन होगा वो जो छठा दिन होगा उस दिन किया जाएगा, और उस छठे दिन में जो दूसरा और तीसरा कालांश है हिंदी का उसमें किया जाएगा, जो 80 मिनट का कालांश होगा। अब उसमें हम बच्चों को वर्कबुक उनके पास रहेगी और इस वर्कबुक में कहेंगे कि भाई बेटा अपना मैंने सीख लिया प्रपत्र आप निकाल लीजिएगा, और निकालने के पश्चात हमें उस वर्कबुक को बच्चे सहित अपने पास बुलाना है। ये ध्यान रखें, अपने पास बुलाना है, व्यक्तिगत रूप से प्रत्येक बच्चे का एक एक करके आकलन करना है। तो उस बच्चे को अपने पास टेबल पर बुला लीजिएगा। बुलाने के पश्चात आप उस बच्चे से कहेंगे पढ़ने के लिए, तो देखिएगा यहाँ पर बच्चा पढ़ेगा मैं, र, क, स, न, इस प्रकार से बच्चा पढ़ेगा। अभी यहाँ पर आपको मार्किंग देनी है। यदि बच्चा इन सभी को पढ़ता जा रहा, देखिएगा यहाँ पर 10 हैं, अगर 10 के 10 को सही आपके टेबल के पास आकर के व्यक्तिगत रूप से आपने आकलन किया, यदि बच्चा पढ़ लेता है तो आप उतने ही नंबर यहाँ पर दे दीजिएगा। सपोज करिए बच्चे ने सही सही 8 यहाँ पर अक्षरों को पढ़ लिया है, तो आप यहाँ पर 8 नंबर लिख दीजिएगा। इसी प्रकार से दूसरा, यहाँ भी बच्चे को आप कहिएगा पढ़ने के लिए, बच्चा यदि इन पांचों शब्दों को पढ़ लेता है तो यहाँ पर आप उसके 5 नंबर लिख दीजिएगा। तो मार्किंग जो करनी है, बड़ा ध्यान रखें साथियों यहाँ पर कि बच्चे का जो आकलन करना है उस बच्चे को वर्कबुक सहित अपनी टेबल पर अपने पास बुलाना है। ऐसा नहीं है कि वर्कबुक बच्चों की सबकी खुलवा दी और पूरी कक्षा में बच्चे बैठे हुए हैं और उनसे हमने कहा बेटा आप इसको पढ़िएगा। तो ये ध्यान रखना, जब भी साप्ताहिक आकलन होगा, साप्ताहिक आकलन प्रत्येक बच्चे का आपको व्यक्तिगत करना है, अपनी टेबल के पास बुला करके एक एक बच्चे का आकलन करना है और तब यहाँ पर उसकी मार्किंग करनी है। दूसरा साथियों, मार्किंग जो करनी है केवल इसमें ही करनी है, यहीं पर अंकन आपको करना है, यहीं पर नंबर लिखने हैं। इसके पश्चात आप देखेंगे नीचे यहाँ लिखा हुआ है सुनकर लिखें, ये वाला जो स्थिति है यहाँ, यहाँ पर आपको कोई नंबर नहीं देने हैं। यह कार्य केवल और केवल अभ्यास के लिए है। आपने अभी तक जितने भी पिछले वर्ण अथवा मात्राएं अथवा शब्द आपने जो सिखाए हैं, आप उन्हें बोलेंगे और यहाँ पर सभी बच्चे लिखेंगे। पूरी कक्षा में बच्चे बैठे हुए हैं, आप बोलिएगा, सभी बच्चे कक्षा में बैठकर लिखेंगे। यह कार्य कक्षा स्तर पर किया जाना, तो ध्यान दीजिएगा कक्षा स्तर पर यहाँ पर अभ्यास किया जाएगा और इसकी जो मार्किंग है यहाँ पर नंबर आपको नहीं देने हैं। बहुत सारे साथियों के प्रश्न थे ऐसे कि सर यहाँ पर जो है मार्किंग कैसे की जाए, नंबर कैसे किए जाए। तो साथियों नंबर जो देने हैं आपको वो केवल ये जो 10 नंबर हैं इनमें से देने हैं यहाँ, और इसी प्रकार से यहाँ 5 हैं, इन 5 नंबर में से देने हैं। कुल मिलाकर के यहाँ 15 नंबर हुए। हो सकता है अगला जो प्रपत्र हो उसमें यहाँ 5 नंबर हो ऊपर और यहाँ भी 5 नंबर हो, हो सकता है यहाँ 10-10 नंबर हो या 20-20 नंबर हो। ठीक है साथियों, तो अभी हम इस आकलन प्रपत्र में देख पा रहे हैं तो एक चीज़ क्लियर होगी कि हमें जो नंबर देने हैं वो केवल और केवल ये जो यहाँ पर लिखा हुआ है ये इसमें ही नंबर देने हैं, इन्हीं प्रश्नों पर नंबर देने हैं। बाकी जो ये वाला कार्य है यहाँ पर मार्किंग नहीं करनी है, ये कक्षा स्तर पर अभ्यास के लिए है। सभी बच्चों को कक्षा में बैठा दिया है और आप बोल रहे हैं, सभी बच्चे लिख रहे हैं, लेकिन इनकी मार्किंग नहीं होनी है। दूसरा साथियों आगे चलते हैं। अब तीसरा इसमें पोर्शन है अभ्यास कार्य का। तीसरा पोर्शन है अभ्यास कार्य का। यहाँ पर बच्चों का अभ्यास कराया जाना है। ठीक है, यहाँ पर एक काम करते हैं, मैं अभी जो मैंने बात रखी है पहले मैं उसको आपके सम्मुख रख देता हूँ। ये जो अंकन आप नंबरों का करेंगे यहाँ पर, इन नंबरों को आप ट्रैकर में भी भरेंगे। ट्रैकर में भरने से पहले हम समझ लेते हैं कि ये चीज़ें साक्ष्य के रूप में कहाँ लिखी हुई हैं। देखिएगा, ये देखिए, यहाँ पर देखिएगा आप, हमारी जो संदर्शिका है उसमें बड़ा स्पष्ट दिया हुआ है कि इतना पोर्शन ये आकलन के लिए है। और इसमें बड़ा यहाँ देखिएगा आप, मैंने सीख लिया, वर्ण अक्षर पहचान एवं शब्द पठन से संबंधित आकलन सभी बच्चों के साथ व्यक्तिगत रूप से किया जाएगा। ये देखिएगा, यहाँ सभी बच्चों के साथ व्यक्तिगत रूप से किया जाएगा, अर्थात प्रत्येक बच्चे को आप बुलाएंगे और व्यक्तिगत उसका आकलन करेंगे, ठीक है, एक एक बच्चे का। लेकिन आप देखिएगा यहाँ पर लिखा हुआ सुनकर लिखो अभ्यास, सुनकर लिखो अभ्यास, अर्थात ये आकलन नहीं है बल्कि ये अभ्यास कार्य है, और ये सुनकर लिखो अभ्यास कार्य ये कक्षा स्तर पर किया जाना है, इसकी मार्किंग नहीं देनी है। तो साथियों क्लियर हो गया। इसके पश्चात हम बात करेंगे नीचे जो अभ्यास कार्य के लिए जगह दी गई है, इसमें क्या काम करना है। तो अभी जब ऊपर आपने यहाँ पर अंक दे दिए हैं तो इन अंक को आप अब अपने ट्रैकर में भरेंगे। ट्रैकर में किस प्रकार से भरेंगे देख लीजिएगा। और ट्रैकर में भरने के बाद पहले ग्रुप निर्माण करेंगे और ग्रुप निर्माण के पश्चात हम यह समझेंगे कि कैसे अभ्यास कार्य किया जाएगा। जी साथियों, अभी हमने जो आकलन प्रपत्र पर अंक दिए, पंद्रह नंबर में से अंक दिए हैं, उन अंक को हमें यहाँ पर दर्ज करना होगा। अभी ये एक एंट्री करके देख लेते हैं। बच्चे का नाम विनय, यहाँ पर बच्चे का नाम लिख लीजिएगा। और ये डिकोडिंग से संबंधित उसका आकलन हमने किया है। जो आकलन पत्रक है इसको बोलते हैं डिकोडिंग से संबंधित आकलन। बच्चे के पंद्रह में से कितने नंबर आए हैं, आठ नंबर देखिएगा बच्चे के आए हैं, तो यहाँ आठ अंक लिख दीजिएगा। अभी दूसरा बच्चा है, यहाँ पर दूसरे बच्चे का नाम है विवेक, तो यहाँ विवेक लिख दीजिएगा। विवेक लिखने के बाद विवेक के नंबर आए हैं तीन, तो यहाँ पर तीन नंबर लिख दीजिएगा। अब देखिएगा जिसके अंक पचास परसेंट, इसी तरह से अपने सब बच्चों के यहाँ पर अंक लिखते जाइएगा। ये मैंने पहले सप्ताह लिख दिया है, जबकि हमने आकलन अभी पाँच सप्ताह का किया, तो चलिए पाँच सप्ताह यहाँ पर मान लीजिएगा, या नीचे आप पाँच का भर लीजिएगा, ठीक। जिस बच्चे के अंक पचास परसेंट से कम है, जैसे कि यहाँ पर देखिएगा टोटल थे पंद्रह नंबर का था, पंद्रह में से किसके नंबर पचास परसेंट से कम आए हैं, विवेक के, तो ऐसी स्थिति में विवेक के नंबर पर आप एक सर्किल बना देंगे, ठीक है। तो जिसके नंबर पचास परसेंट से कम होंगे उनके नंबर पर सर्किल बना देंगे, और जो जिनके नंबर पचास परसेंट से अधिक हैं उन पर सर्किल बनाने की आवश्यकता नहीं है। इस प्रकार से आप देखेंगे आपके पास दो ग्रुप बच्चों के बन जाएंगे, जिन पर सर्किल है इसको हम प्रथम ग्रुप कहेंगे, और जिन पर सर्किल नहीं है उनको हम द्वितीय ग्रुप कहेंगे, ठीक है। तो साथियों ये हमें जानकारी होगी। यहाँ पर एक चीज़ में कंफ्यूजन होने की आवश्यकता नहीं है कि 50 परसेंट रहेगा तो सर क्या करेंगे। देखिए 50 परसेंट भी अगर बच्चे के कहीं नंबर आते हैं तो ऐसी स्थिति में उसको हम प्रथम समूह में ही रखेंगे। अगर 50 से ऊपर आ रहे हैं यानी कि इक्यावन आए हैं, तब आप उसको जो है द्वितीय समूह में रखा जाएगा, ठीक है साथियों। तो 50 परसेंट से यदि उसके कम है तो उसको प्रथम समूह देंगे। देखिएगा ये चीज़ कहाँ लिखी हुई है, इसको और एक बार देख लेते हैं, ठीक है। ये देखिए पचास परसेंट, डिकोडिंग से संबंधित आकलन में जिन बच्चों ने 50 परसेंट से कम अंक प्राप्त किए हैं तो उनको आपने ग्रुप नंबर एक बना लेंगे, और जिनके 50 परसेंट से अधिक आए हैं, है ना, 50 नहीं 50 से अधिक आए हैं तो उनको आप दो बना लेंगे। ठीक है साथियों, मैं समझता हूं ये कंफ्यूजन भी हमारा दूर हुआ। अब इसके पश्चात जो हमारे दो ग्रुप बने हैं उन ग्रुपों को किस प्रकार से कार्य करना है, तो चलिए साथियों यहां पर आ जाते हैं। फिर देखिएगा, अब हमारे पास दो ग्रुप बन गए हैं, एक ग्रुप एक है, एक ग्रुप दो है। जो ग्रुप एक है हमारा वो कमज़ोर बच्चों का है, तो उनके साथ हम रेमेडियल का कार्य करेंगे, क्योंकि कमज़ोर बच्चे का उपचार करना पड़ता है, अर्थात उपचारात्मक शिक्षा देंगे, अर्थात रेमेडियल कार्य करेंगे। तो जो ये दोनों के दोनों ग्रुप हैं और जो दूसरा बच्चा है उनके साथ जो ग्रुप नंबर दो है उनके साथ हम अभ्यास कार्य कराएंगे। तो कुछ साथी हमारे कह रहे थे कि सर अभ्यास कार्य यहाँ पर ही करा देंगे क्या, ठीक, जो ग्रुप नंबर दो है और ग्रुप नंबर एक को कहाँ कराएंगे। तो साथियों मैं अवगत कराना चाहूँगा कि दोनों ही समूह नंबर एक और समूह नंबर दो जो हमने बनाए हैं दोनों को अभ्यास कार्य आप यहाँ कराएंगे, और ऐसा नहीं है कि केवल यहाँ कराएंगे, आपकी मनोइच्छा है आप यहाँ भी कराइएगा, और आपको ऐसा लगता है कि और भी आवश्यकता तो आप उसको कॉपी पर कराइएगा, उसको वर्कबुक से पर करा सकते हैं, उसको जो लाइब्रेरी की पुस्तक है उनमें पठन करा सकते हैं। तो मुख्य कार्य है कि आपको रेमेडियल कराना, बच्चों को सिखाना है। ठीक है साथियों, अब यहाँ पर दोनों कैसे कार्य करेंगे देखिएगा। ठीक, ऊपर की चीज़ें सभी क्लियर हो चुकी हैं। समूह एक, तो यहाँ पर मैंने ये पीडीएफ आपके लिए लगा दिया, आप इसको जो हमारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स है वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। जी देखिएगा किस स्तर से काम करना। जो समूह एक के बच्चे हैं जिनके नंबर कम आए हैं, पचास परसेंट से जिनके कम अंक आए हैं, तो इन बच्चों के साथ आप आवश्यकता अनुसार वर्ण या शब्द पठन के स्तर पर आप कार्य करेंगे और साप्ताहिक आकलन प्रपत्र में दी गई अभ्यास कार्य की जगह का उपयोग में आप लाएंगे। ठीक है साथियों, तो आप इन पर जो अभ्यास कार्य की जगह है वहाँ पर जो बच्चे कमज़ोर हैं, जो अभी वर्ण या पठन को नहीं कर पाए थे, तो ऐसी स्थिति में उन बच्चों के साथ यहाँ अभ्यास कार्य पर इस आकलन प्रपत्र में दी गई अभ्यास कार्य की जगह पर आप कार्य करवा सकते हैं। उनसे उन वर्णों या अक्षरों को यहाँ पर लिखवा दीजिएगा, फिर उसकी पहचान करवा लीजिएगा, ये कार्य कर सकते हैं। इसी प्रकार से साथियों उनसे वर्ण स्तर पर कैसे कार्य करें, तो वर्ण या अक्षरों की पहचान दोबारा वहां पर करवा सकते हैं, लिख दीजिएगा, या वर्ण अक्षरों को शब्दों में ढूंढकर गोला लगवा सकते हैं वहां पर, या ग्रिड है, ग्रिड का प्रयोग आप कर सकते हैं। इसी तरह से साथियों समूह दो वाले जो हमारे रहेंगे, समूह दो वाले जिनके अंक अधिक आए हैं, उनको आप यहाँ पर देखिए, उनको भी यही दिया गया है कि समूह दो वाले जो बच्चे हैं वे अभ्यास कार्य यहाँ पर खुद करेंगे। इस मैंने सीख लिया आकलन प्रपत्र पर हम नीचे देखते हैं तो नीचे यहाँ पर कुछ चिन्ह बने हुए हैं। देखिए स्टार बना हुआ है और ये इसका मतलब होता है, देखिएगा यदि स्टार है तो स्टार पर आप क्लिक कर देंगे, इसका तात्पर्य होगा कि श्रेष्ठ। यदि बच्चे का कार्य बहुत ज़्यादा अच्छा है, श्रेष्ठ आपको लगता है, तो इस पर क्लिक करिएगा। यहाँ पर आप डेट भरिएगा और यहाँ पर आप अपने हस्ताक्षर कर दीजिएगा। यदि बच्चे का बहुत अच्छा है तब आपको यहाँ क्लिक करना है, यदि बच्चे का कार्य अच्छा है तब आप यहाँ क्लिक करेंगे। ठीक है साथियों, तो इस प्रकार से हम साप्ताहिक आकलन प्रपत्र में अंकन कर सकते हैं और उनका ग्रुप निर्माण कर सकते हैं और ट्रैकर में उनके अंकों को भर सकते हैं। ठीक है साथियों, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। साथियों, यदि आपको हमारी इस वीडियो से लाभ हुआ है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा वीडियो को शेयर करें और जो भी आपके सुझाव अथवा प्रश्न हैं उन्हें आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। हम पूरा प्रयास करेंगे आपके प्रश्नों के उत्तर देने का। बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।